साहब बिहार कुलिस सर्विस के अधिकारी हैं बहुत बड़े बिहार के बालु माफिया के दमाध हैं और फिर भी देखिए किस तरीके से लालु यादों का छाता उठाके पीछे पीछे चल रहे हैं जी हां इनका हम नाम भी बताएंगे किस इलाके के डीएसपी हैं यह भी बताएंगे और क्या है इनका बैक्ग्राउंड यह भी बताएंगे लेकिन मैं हूं मनोच दुर्वेदी और आप देख रहे हैं बिहार समभादाता अनुराग यादों कि देखिए तजवीरों में के अधिकारी हैं अनुराग यादों बिहार पुलिस सर्विस की परिच्छा पास करके अधिकारी बने हैं और लालू यादों का छाता उठाए खड़े हैं सबसे बड़ी बात यह है कि जिस इलाके में लालू यादों की ससुराल है वो इलाका इनके ठाना छेत्र में नहीं आता फिर भी साहब आए हैं उनकी आओ भगत करनी है उनकी चम्चाई करनी एक तरह से कह लीजिए चम्चाई सब्द जो है अच्छा नहीं लगेगा उनकी आओ भगत करनी है और आओ भगत करने के लिए च्छाता उठाकर लालू यादों के पीछे पीछे खड़े हैं सबसे बड़ी बात यह है कि बिहार के बहुत बड़े जो बालू माफियां है सुबास यादों उनके ये दामाद हैं और देखे लालू चस्वीरों में हम आपको दिखा रहे हैं लालू यादों के चेहरे पर कुछ लगा हुआ है उसको भी बकायदे ये साहब साफ कर रहे हैं अब आते हम दूसरी बात पर जबकि ये जानते हैं कि लालू यादों को किसी भी तरीके की सुरक्षा अब नहीं मिली हुई है फिर भी उनके साथ चल रहे हैं लालू यादों चारा घोटाला के सजाया मुझरिम हैं अपराधी हैं फिर भी ये जानते हुए भी उनकी आओ भगत में लगे हुए हैं इस तस्वीर को देखकर वर्तमान जो डीजीपी हैं भट्टी शाहब वो इस पर क्या एक्सन लेते हैं क्या कारवाई करते हैं इस पर भी हमारी नजर बनी रहेगी आप बने से लिए जो है बिल्कुल नेराधार है क्योंकि इतनी तेज बारिश हो रही थी और हतियार मेरे पास भी था और मैं सुरू से ही अपना खुद की सुरक्षा के लिए चाता लिए हुए था और चुकि आगे-आगे लोग थे और पास हमको देखना था इसलिए साथ साथ में चल रहे थी उसी को नेगेटिव ख़वर बना करके लोग चला रहे हैं और गुड़ फिच में मैंने काम किया है कानून के सम्मत काम किया है मेरी मनसा ठीक थी